हेलो एवरीवन, आज आइए अगले Revision वीडियो पे SAE Standard on Other Assurance Engagement 3402 402 से रिलेटेड जो एंटिटीज यूज करती है Service Organisation, उस Service Organisation का Service Auditor Service Organisation के यहाँ पर जो कंट्रोल यूजर एंटिटी से रिलेटेड है उसके ऊपर अपनी रिपोर्ट देगा। वो रिपोर्ट कहलाएगी एक Assurance Report on Controls at Service Organisation. I am sure इसे आप रिवाइंड करके तीन चार बार सुनोगे तब दिमाग में चीज बैठेगी क्या है क्या है मुद्दा दोस्तों इस पर्टिकुलर स्टैंडर्ड में। आउटसोर्सिंग, आउटसोर्सिंग, आउटसोर्सिंग। सीबीएसई वाले आ गए हमारी स्कूल में छापा मारने, नहीं हर साल एक बार आते हैं चेक करने कि भैया सीबीएसई नॉर्म्स का कंप्लायंस हो रहा है या नहीं। तो सबसे पहले शुरुआत कहाँ से करी उन्होंने, मेस से। और मेस से एकदम अपने नाम के अनुरूप पूरा प्योर मेस था, सब कुछ खराब। स्कूल वाले से पूछा भैया ऐसा मेस कौन चला रहा है? स्कूल वाले ने कहा it is outsourced to a third party agency. Buses देखी, बोले हे भगवान बस की क्या हालत कर रखी है, ये बसेस का मेंटेनेंस कौन देखता है? बोले outsourced to a third party. Uniform देखा हमने, बोला ये यूनिफॉर्म किसने बनाया? बोले outsourced to a third party. तो ज्यादातर चीजें उन्होंने आउटसोर्स कर रखी है। तो क्या सीबीएसई बोलेगा अच्छा चलो आउटसोर्स्ड है तो रहने दो यार, अपन ये चेक नहीं करते? नहीं, ऑब्वियस सी बात है। वो स्कूल के ऊपर जिम्मेदारी डालेगा और बोलेगा कि अबे अगर ये आउटसोर्स किया है तो आप या तो वहां के कंट्रोल्स हमें चेक करवाओ या ये प्रूव करो कि आप खुद कंट्रोल्स को मॉनिटर करते हो, मैनेज करते हो। सेम इसी लॉजिक से अगर आप एक एंटिटी में Audit करने गए और Audit करते समय आपने बोला अरे बाप रे ये इतने सारे आपने पेमेंट किए हैं, कैसे अप्रूव किए, इनके बिल्स ओरिजिनल कहाँ पर हैं, किसने अप्रूव किया, ट्रांसफर किसने किया, हमें यहाँ सिर्फ पेमेंट टीडीएस ये दिख रहा है बट इसके पीछे की ट्रेल कहाँ है? बोले आउटसोर्स्ड है, हमारा एक वेंडर है वो हमारे सारे अकाउंट्स पेबल मैनेज करते हैं। हमने बोला है फिक्स एसेट का रजिस्टर का है आपका, वेरिफिकेशन कब किया आपने, मैच हुए या नहीं हुए, डिस्क्रिपेंसी आई या नहीं? बोले आउटसोर्स्ड, एक थर्ड पार्टी को दे रखा है वो करती है। हमने बोला स्टैट्यूटरी लॉज एंड रेगुलेशन के कंप्लायंस से रिलेटेड आप क्या करते हैं प्लीज बताइए। बोले आउटसोर्स्ड है। तब आप समझिए कि आप जिस एंटिटी का Audit कर रहे हो उसने अपने अकाउंटिंग से रिलेटेड कई सारे फंक्शंस आउटसोर्स कर दिए। तो आपको हो सकता है अगर आपने डिसाइड किया है कि भैया मुझे कंट्रोल्स चेक करने, क्योंकि एंटिटी के वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा है, company has five lakh account payables, auditor सारे चेक नहीं कर सकता है बैठे बैठे, सबके रिकॉर्ड्स मंगा के भी चेक नहीं कर सकता, कंट्रोल पे रिलाई किए बिना आगे नहीं बढ़ सकता। तो ऐसे केस में ऑडिटर बोलेगा कि भैया आपने जो अकाउंट्स पेबल जैसे आउटसोर्स किए हैं, जो मैनेज करता है आपके पेमेंट्स, हमें उसके यहाँ के क्या कंट्रोल्स है ये चेक करना है, जिससे हम डिसाइड कर सके कितनी सैम्पल साइज होगी, और फिर उतने अकाउंट्स पेबल चेक करके हम कंक्लूड करेंगे क्या हमें हमारे size sufficient appropriate audit evidence मिल गए या नहीं।
तो इस पर्टिकुलर सिचुएशन में जो ऑडिटर है इस एंटिटी का जिसने अकाउंट्स पेबल आउटसोर्स किए, ये एंटिटी है यूजर एंटिटी, इसका ऑडिटर है यूजर ऑडिटर, और वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का Audit करेगा। तो वो कहता है कि यार ये किसको आउटसोर्स किया, मुझे उसके यहाँ के कंट्रोल चेक कर दें। तो ये बोलते हैं भैया हमने आउटसोर्स किया है, let's say for example Infosys manage करता है हमारा ये सब कुछ, इन्फोसिस बीपीओ। तो मैंने इन्फोसिस बीपीओ पे फोन लगाया, मैंने बोला हाँ मूर्ति, अरे नारायण अंकल, उन्होंने बोला बताइए। हमने बोला भाई हमारी कंपनी ने अकाउंट्स पेबल आपका आउटसोर्स किया है, हम आना चाहते हैं आपके यहाँ पे देखना चाहते हैं क्या कंट्रोल्स है। उसने कहा सॉरी सर, हम बहुत सारे लोगों के अकाउंट्स पेबल मैनेज करते हैं, हम आपको तो नहीं आने दे सकते, लेकिन अगर आप चाहें तो हम एक Service Auditor अपॉइंट कर चुके हैं या कर देते हैं, जो आपको जो जो कंट्रोल्स हमें पता है, जो जो चाहिए आपको, वो सबका Audit करके रिपोर्ट आपको एक इशू करके दे देगा कि क्या ये कंट्रोल्स पर्याप्त है या नहीं है। फिर आपको लगे तो आप उस पर रिलाई कर लेना। हमने बोला चलो कुछ नहीं सही, यही सही। तो अगर SA 402 में यूज़र ऑडिटर जो यूज़र एंटिटी के अकाउंट्स पेबल का Audit कर रहा है, वो ऑडिटर जिस एंटिटी का आउटसोर्स किया इन्फोसिस बीपीओ को, वहाँ के कंट्रोल्स का एक Audit रिपोर्ट रिसीव कर लेता है, तो हो सकता है यूज़र ऑडिटर आश्वस्त हो जाए वहाँ के कंट्रोल्स के बारे में और फिर वो अपना Audit शुरू कर ले 402 में। तो ये जो इन्फोसिस बीपीओ ऑडिटर अपॉइंट कर रहा है, जो कंट्रोल्स इन्फोसिस बीपीओ ने लगा रखे हैं हमारे क्लाइंट के रिलेटेड अकाउंट्स पेबल मैनेजमेंट से रिलेटेड, उस ऑडिटर को कहा जाता है Service Auditor. वो Service Auditor अपना Audit कैसे करेगा, वो 3420 है। स्कोप समझना इंपॉर्टेंट है, पहले तो बात समझ में आई। तो SAE 3402 basically talks about the Service Auditor, auditor of Infosys BPO, who will give a report on the controls at Infosys BPO relating to the user entity जिसके अकाउंट्स पेबल हमने क्या किया। हम एग्जाम्पल क्लास में नाइकी कंपनी का लेते हैं, तो नाइक कंपनी ने अपने अकाउंट्स पेबल आउटसोर्स किया इन्फोसिस बीपीओ को, तो नाइकी कंपनी के अकाउंट्स पेबल का मैनेजमेंट जो इन्फोसिस बीपीओ कर रहा है वो Infosys BPO service service provider है, Service Organisation. उसके यहाँ के controls with respect to Nike का जो Audit कर रहा है वो Service Auditor है। ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का Audit नहीं है, इसलिए ये 3000 सीरीज है, क्योंकि हम इसमें इंटरनल कंट्रोल्स पर रिपोर्ट देंगे। तो इसका पूरा प्योर क्रॉस कनेक्शन है किससे, 402 से। तो Type 1 और 2 Report SA 402 में अगर आपको याद है तो वो Type 1 और 2 Report यहाँ पर बनने वाली। क्या है स्टैंडर्ड का स्कोप? तो क्वेश्चन की मैपिंग करिए। इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में क्वेश्चन दिया हुआ है कि कंपनी ने आपको अपॉइंट किया है, कंट्रोल्स के ऊपर रिपोर्ट देने की क्या आप एक्सेप्ट कर सकते हो, तो ये आंसर आएगा। एनी which वे से पहले देखिए स्कोप क्या है। यहाँ पर यूजर एंटिटी और उसके ऑडिटर, यानी कौन है एग्जाम्पल में यूजर एंटिटी नाइकी, उसका ऑडिटर कौन है, let's say S J and company, मैं कौन हूँ, यूजर ऑडिटर।
और मैं नाइकी के अकाउंट्स पेबल चेक कर रहा हूँ तो वो कंट्रोल सारे आउटसोर्स्ड है। तो मैंने नाइकी को बोला कहा, तो उन्होंने बोला इन्फोसिस बीपीओ। इन्फोसिस बीपीओ पे मैं जाके क्या करूँगा, कंट्रोल चेक करूँगा, नहीं कर पाया तो वहाँ पे वो ऑडिटर अपॉइंट करेंगे जो मुझे रिपोर्ट दे देगा वहाँ के कंट्रोल्स के ऊपर, वो है Service Auditor. तो scope of this SA is applicable on Service Auditor who is providing an assurance which will be used by the user entity Nike and the auditor of user entity who is going to report on financial statements of Nike. 402 को कॉम्प्लीमेंट करता है। ध्यान रखना ये स्टैंडर्ड सिर्फ तभी रेलेवेंट है जब Service Organisation, इसका मतलब इन्फोसिस बीपीओ की जिम्मेदारी है, यानी हमने कॉन्ट्रैक्ट किया उसमें हमने उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल रखी है कि वो अपने आगे कंट्रोल्स जो उसने नाइकी से रिलेटेड लगाया उसके ऊपर रिपोर्ट देगा, या फिर जिम्मेदारी नहीं भी है उसके बावजूद भी वो ऐसा एक स्टेटमेंट, एक रिपोर्ट पब्लिश करता है जिसमें वो कहता है कि हमने सूटेबल कंट्रोल्स डिजाइन कर रखे हैं with respect to the accounts payable processing which we are doing of Nike at our organisation. तो अगर आपको ऑडिटर अपॉइंट किया गया है सिर्फ और सिर्फ किस उद्देश्य से, controls at service organisation operated as described, यानी ये बताने के लिए कि इन्फोसिस बीपीओ ने जो कंट्रोल्स लिखे हैं वो जैसे लिखे हैं वैसे काम कर रहे हैं, तो ये ऐसे नहीं लगता, ऐसे ही नहीं लगता। सिमिलरली ऐसे कंट्रोल्स के ऊपर रिपोर्ट देने का जिसका यूज़र एंटिटी से कोई कनेक्शन नहीं है, तो ये स्टैंडर्ड नहीं लगता। यानी इन्फोसिस बीपीओ अपने खुद के इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल्स के ऊपर एक ऑडिटर अपॉइंट करके रिपोर्ट ले रहा है for reporting under companies act, उसकी सपोर्ट के लिए, तो वो सब पर ये स्टैंडर्ड नहीं लगेगा। ये प्योर जब आप ऑडिटर अपॉइंट कर रहे हो एक ऐसी एंटिटी में जो आउटसोर्सिंग करके काम कर रही है किसी और के लिए, और आपकी रिपोर्ट प्योरली किसके यूज़ के लिए है, जिसका आप आउटसोर्सिंग काम हैंडल कर रहे हो और उसके ऑडिटर के लिए, आपको क्या कहा जाएगा, Service Auditor. तो लेट्स से फॉर एग्जांपल यहाँ पे Service Auditor हमने ईवाई को अपॉइंट किया है जो इन्फोसिस बीपीओ के controls relating to Nike on accounts payable जो मैनेज कर रहे हैं वो <clears throat> उसके ऊपर रिपोर्ट देगा। कूल। तो इसका उद्देश्य क्या है? To obtain reasonable assurance whether in non-material respect based on suitable criteria COB achieved throughout the period in case of Type 2 report and as on a specific date in case of Type 1 report. दो तरह की रिपोर्ट होती है, Type 1 और Type 2। ये क्या होता है समझेंगे। उससे पहले एक चीज़ समझो, हम क्या रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन कर रहे हैं कि क्या सीओबी अचीव हुआ है। ये सीओबी शॉर्ट फॉर्म यूज़ किया है, पर आपको इस ऐसे ही में ये बार बार फ्रेज यूज़ करना है। What is COB? Control objective stated in service organization's description of system.
तो क्या होता है, इन्फोसिस बीपीओ एक पूरा सिस्टम बताएगा कि भाई देखो अकाउंट्स पेबल हम मैनेज कर रहे हैं तो हमारा काम क्या क्या है। पहला, हमारे को इन्फॉर्मेशन नाइकी से चाहिए, कोई भी पेमेंट अगर करना है तो उन्हें हमें परचेज ऑर्डर और गुड्स रिसीव्ड या सर्विस रिसीव्ड नोट देना है, बाकी सब कुछ हम मैनेज करेंगे। परचेज ऑर्डर में यही इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, गुड्स रिसीव्ड नोट में यही इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, उसके बेसिस पे हम पेमेंट करेंगे। हमारे यहाँ क्या कंट्रोल्स है, तो इन्फोसिस कहता है हमारे यहाँ पहला कंट्रोल है कि हम केवाईसी करते हैं वेंडर की। तो कोई भी नया वेंडर है तो उसका हम डॉक्यूमेंट लेते हैं, पुराना है तो तीन साल में उसके केवाईसी अपडेट करते हैं। ये हमारा पहला कंट्रोल है। क्या Objective है इस कंट्रोल का? Objective ये है कि हम ये चीज़ पता कर सके बाय टेकिंग केवाईसी, ए क्या वो जेन्युइन है, बी कहीं वो रिलेटेड पार्टी तो नहीं है, सी क्या कोई उस पर डिस्क्लोजर्स अट्रैक्ट होते हैं, क्या टीडीएस का रेट उस पर अट्रैक्ट होगा, कहीं वो नॉन रेसिडेंट पार्टी तो नहीं है उस केस में टीडीएस उसका क्या होएगा, फॉरेन करेंसी एक्सचेंज के हमारे क्या प्रोविजंस एप्लीकेबल होंगे। तो ये सब हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं जिस कारण से हम केवाईसी कर रहे हैं। तो इसे कहते हैं कंट्रोल ऑब्जेक्टिव्स। तो ये सब इन्फोसिस और नाइकी ने डिसाइड करे होंगे आपस में बैठ के, और एक पूरा सिस्टम बनाया होगा जिसका एक स्टेटमेंट होगा। वो जो स्टेटमेंट है उसे कहा जाता है description of service organisation control, यानी इन्फोसिस बीपीओ के क्या कंट्रोल है। हर कंट्रोल को बनाने का एक उद्देश्य है, क्या कि वो एक Objective अचीव कर पाए, तो उसे कहा जाता है, अपन शॉर्ट में कहेंगे COB। What is control objective which are stated in service organisation description of system. जो मेरे एग्जाम्पल में है कि हमारा उद्देश्य है पार्टी के बारे में जानना ताकि वो फेक नहीं है पता करना, रिलेटेड है तो उसके डिस्क्लोजर्स देना, ये सब। आगे तो यहाँ पे Objective Service Auditor का क्या है, ये डिस्क्रिप्शन इन्फोसिस बीपीओ से देगा। जैसे हम Audit करने जाते हैं तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैनेजमेंट देता है, वैसे ही इन्फोसिस बीपीओ हमें ये स्टेटमेंट देगा, भैया ये मेरे कंट्रोल सिस्टम है, ये इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो हमें क्या देखना है कि क्या वो जो डिस्क्रिप्शन दिया है वो fairly represented systems as design and implemented, यानी वो जो सिस्टम उन्होंने बनाया है वो क्या वो इंप्लीमेंटेड है, number one. Number two, controls relating to control objectives are suitably designed, SD मतलब सूटेबली डिजाइंड। तो क्या आपको लगता है कि जो उद्देश्य है उसके लिए जो आपने कंट्रोल डिजाइन किया वो पर्याप्त है? तो इसका मतलब let's say for example हमारा कोई भी वेंडर अगर हम पैनल करते हैं या रजिस्टर करते हैं पेमेंट से पहले, तो उससे पूछते हैं कि भाई तू एमएसएमई में रजिस्टर्ड है क्या, और अगर वो बोलता है कि हाँ मैं रजिस्टर्ड हूँ तो एमएसएमई के नियम लग जाते हैं। तो हम ध्यान रखते हैं कि उसको पेमेंट हमें क्या करना है, 45 डेज में करना है। इन्फोसिस को मैंने क्या काम आउटसोर्स किया है, मेरे सारे अकाउंट्स पेबल का पेमेंट तू मैनेज कर, लेजर तू बना, Reporting तू कर, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के लिए सब तू रेडी करके दे। तो कंट्रोल Objective क्या है, पता करना, एमएसएमई है तो उससे रिलेटेड कंप्लायंस हो, स्टैट्यूटरी कंप्लायंस है। अब सामने वाला अगर बोल देता है हाँ मैं एमएसएमई में रजिस्टर्ड हूँ, तो हम मान लेते हैं वो एमएसएमई में रजिस्टर्ड है। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, भैया कंट्रोल सूटेबली डिजाइंड ही नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर सामने वाला कह रहा है मैं रजिस्टर्ड हूँ तो उसे कहना पड़ेगा हमें कि भैया तेरा एमएसएमई का उद्योग रजिस्ट्रेशन नंबर दे, सर्टिफिकेट दे।
जबकि हमारे ऑब्जेक्टिव्स में या जो डिज़ाइन ऑफ सिस्टम है उसमें कहीं पे ये है ही नहीं कि हम सामने वाले से एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लेते हैं, वो बोलता है तो हम मान लेते वो है, तो ये गलत सिस्टम है। तो इसका मतलब ऑडिटर की ऑब्जेक्टिव है ये चेक करना कि जो कंट्रोल उद्देश्य अचीव करने के लिए कंट्रोल बनाए वो सूटेबल है या नहीं है, डिजाइन सूटेबली है या नहीं। ये Type 1 Report और Type 2 Report दोनों में चेक किया जाता है। पर दोस्तों कंट्रोल्स को लिखना और उसे इंप्लीमेंट करना एक बात है, और थ्रू आउट द पीरियड वो कंट्रोल्स एप्लीकेबल रहे ये चेक करना अलग बात है। ये सिर्फ Type 2 Report में चेक किया जाता है whether throughout the period control objectives have been achieved. <clears throat> तो आपने ये देख लिया कि कोई भी नया वेंडर आता है उससे ये, ये कंफर्मेशन ली जाती है, ये सिस्टम है, तो आप बोलोगे कि ए कंट्रोल इज इम्प्लीमेंटेड। बी आपने ये चेक कर लिया कि जो भी डिज़ाइन आपका सिस्टम का है वो प्रॉपर है, तो आप बोलोगे सूटेबली डिज़ाइन। पर साल भर में जितने भी नए वेंडर्स एम्पैनल हुए हैं उन सबके साथ क्या ये कंफर्मेशन लिए हैं, सबने दिए नहीं दिए, जिन्होंने नहीं दिए उसका क्या किया, ये अगर आप चेक कर रहे हो तो ये टेस्ट ऑफ कंट्रोल लगाना है। ये सिर्फ Type 2 Report अगर आप दे रहे हो तो आप लगाओगे, नहीं तो नहीं लगाओगे। तो Service Auditor जो होता है, जैसे ईवाई इस केस में इन्फोसिस बीपीओ का, वो दो तरह की रिपोर्ट के लिए एंगेज किया जा सकता है, Type 1 या Type 2। जैसे 402 में Type 2 Report लगती है, बट एंगेजमेंट दोनों तरह की हो सकती है। Type 1 Report में हम टेस्ट ऑफ कंट्रोल नहीं लगाते, हम ये नहीं बताते कि कंट्रोल्स हमने टेस्ट करे हैं कि एक्चुअल में कितनी बार परफॉर्म हुए नहीं हुए, कितने एक्सेप्शंस थे, प्रॉपर है या नहीं। हम सिर्फ ये बताते हैं सिस्टम आपका जो लिखा है वो इंप्लीमेंटेड है और सूटेबली डिजाइंड है, पर क्या वो एक्चुअल में इंप्लीमेंट हो रहा है या नहीं, ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ, uh, इम्प्लीमेंटेशन नहीं बताते। तो let's understand difference between 1 and 2 report. <clears throat> Type 1 Report में क्या होता है, service organisation description of system और एक रिटन असर्शन कि description fairly represent service organisation systems and controls are suitably designed, बस। That too on a specified date, <clears throat> जिस दिन आपने Audit किया उस दिन पे, ना कि फॉर अ पीरियड। इन सारे मैटर्स पे ऑडिटर को रीजनेबल एश्योरेंस देना होता है, इसको Service Auditor को। लेकिन Type 2 Report में क्या होता है, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन का जो डिस्क्रिप्शन है सिस्टम का वो सबसे ऊपर होगा, वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जाना है, जैसे जिसके ऊपर मैं रिपोर्ट दूँगा। हम उसके ऊपर ओपिनियन क्या बनाएँगे कि ये डिस्क्रिप्शन एक तो फेयर प्रेजेंटेशन है जो सिस्टम लगे हैं उसका, प्लस ये सूटेबली डिजाइंड भी है, मोस्ट इंपॉर्टेंटली ऑपरेटिंग इफेक्टिवली भी, और operating effectively throughout the period. यहाँ पे आपको ये भी बताना पड़ता है कि आपने क्या-क्या टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स लगाए और उन टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स का क्या-क्या आउटकम आया। एक छोटी सी Type 2 Report आपको मैं शो कर देता हूँ दोस्तों, आप वो देखोगे तो आपको उससे सब समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली ये होता क्या है। छोटा सा एक्सट्रैक्ट आपको बताता हूँ मैं, आ जाओ।
क्या ये वो स्टैंडर्ड है जो समझोगे तो एग्जाम में लिख पाओगे, समझ में ही नहीं आएगा तो लिख नहीं पाओगे। तो भले ही रिवीजन है बट एक बार समझ लीजिए आप प्लीज़। तो ये एक एग्जाम्पल है। क्राइटेरिया क्या है, हमें डेमोन्स्ट्रेट करना है इंटीग्रिटी, एथिकल वैल्यूज, यानी कंट्रोल एनवायरनमेंट हम चेक कर रहे हैं। तो मैं Service Auditor हूँ, मुझे कंट्रोल्स टेस्ट ऑफ कंट्रोल में कंट्रोल एनवायरनमेंट चेक करना है, तो मुझे एथिक्स और इंटीग्रिटी चेक करनी है। अब इसमें जैसे देखिए एथिक्स इंटीग्रिटी में एक कंट्रोल स्पेसिफाइड क्या है, तो डिस्क्रिप्शन ऑफ कंट्रोल में एबीसी कंपनी ने बोला है कि हमारा एक फॉर्मल इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी पॉलिसी है जिसमें सिक्योरिटी मेजर्स लगाते हैं, जिसमें हमने साफ-साफ बोल रखा है कि कोई भी नए हायर्स अगर होंगे तो उन्हें हमारी information security policy, IT policy read करना है, एक्सेप्ट करना है और उसके अगेंस्ट में काम नहीं करना है। तो ये एक कंट्रोल की डिज़ाइन, इनफैक्ट ये एक कंट्रोल है जो हमने लगाया। अब इस कंट्रोल में एक तो क्या ये अपने आप में आपको लगता है सूटेबल है या नहीं है, उस पर कमेंट करना है। दूसरा टेस्ट ऑफ कंट्रोल लगाने में इसकी बात कर रहा था Type 2 Report. तो टेस्ट ऑफ कंट्रोल में आप क्या करोगे, आप चेक करोगे ऐसा हुआ है या नहीं। तो इन्होंने लिखा है हमने इंटरव्यू किया एबीसी के पर्सनल को और चेक किया है कि क्या ये प्रोसीजर्स उन पर लगाए गए या नहीं, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी देखी है कि क्या एक्चुअल में है भी या नहीं है पॉलिसी, और जितने भी नए आरएस हैं उनसे देखा है कि उनसे क्या एक्सेप्टेंस एक्नॉलेजमेंट लिया है। ये टेस्ट ऑफ कंट्रोल है। क्या रिजल्ट है, हमें एक्सेप्शंस मिले, एक्सेप्शन यानी गलतियाँ मिली है कि हमने 45 न्यू हायर्स चेक किए थे, जिसमें से हमने देखा कि एक हायर के केस में एक्नॉलेजमेंट नहीं लिए और दो के केस में कई समय बाद हायर में एक्नॉलेजमेंट लिए। अब हो सकता है कि ये जो डेविएशन कंट्रोल्स की आपकी है, इन डेविएशंस के बाद भी आप कंक्लूड कर दो कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंट्रोल्स अच्छे हैं। इसका मतलब एक चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, सही है ना, अपन होटल खाना खाने गए और अपन ने बोला कि यार तंदूरी रोटी ले आ बिना बटर के, वो बटर की ले आया, तो आपके पास दोनों चीज़ें, उसने गलत किया, आप, आप एक्सेप्ट भी कर सकते हो नहीं भी कर सकते, डिपेंडिंग आपके लिए कितनी मटीरियल है। चलिए सर, होटलों की बातें मत करो, एग्जाम पास में आ रही है। ओके ओके, तो क्या होता है, कुछ डिविएशन मटेरियल होता है, कुछ नहीं होता है। तो हम टेस्ट ऑफ कंट्रोल परफॉर्म करके अपनी रिपोर्ट देंगे। अब मैं आपको रिपोर्ट बताऊंगा, उससे आपको समझ में आएगा क्या। पर अब ये बताइए कि ये किसके लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये क्लियर है, Service Auditor की report is important for user entity and user entity के ऑडिटर के लिए। तो प्रोविजन आपसे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, controls of service organisation are important to user entities financial reporting, then it is relevant for user auditor. So you need to check whether it affects the user entities financial reporting and related controls, whether it leads to assertions in the financial statement of user entity which user auditor wants to audit, and definitely it will include user entities information system. Obviously बात है, नाइक ने अपने लेवल पे भी कुछ information systems controls बनाए होंगे on the work which Infosys BPO is doing, and obviously Infosys BPO के कंटेंट। ये प्रोफेशनल जजमेंट है यूजर ऑडिटर का, डिसाइड करना कि कौन से सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के कंट्रोल फाइनेंशियल Reporting के लिए रेलेवेंट है और मुझे चेक करने की ज़रूरत है।
ये सारी टर्म्स मैंने आपको ऐसे ही समझा दिया है, होप आपको क्लियर है। Engagement Procedures वाला ये पर्टिकुलर पेज इंपॉर्टेंट नहीं है, it is summary of all the other standards. तो अगर आपको अपॉइंट किया गया as a Service Auditor to check controls, आप क्या करोगे? सबसे पहले एथिकल रिक्वायरमेंट्स का इंक्लूडिंग इंडिपेंडेंस का अप्लाई करना है, क्योंकि आप ओपिनियन दोगे। मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी कौन है पता करेंगे। टर्म्स एक्सेप्ट करनी है हमें, तो एक्सेप्ट करने से पहले हमें क्या करना है, कैपेबिलिटी कॉम्पिटेंट है या नहीं हम करने के लिए। हमारा स्कोप लिमिटेड तो नहीं है कि यूजर एंटिटी और उसके ऑडिटर के काम ही नहीं आएगा। और क्राइटेरिया Service Organisation क्या जो लगाया जा रहा है वो एक्सेप्टेबल है या नहीं। तो ये कैसे हो गए point applicability financial Reporting framework की एक्सेप्टेबल लग रही है नहीं। जब अपन Audit में ऐसा करते हैं तो या क्या देखेंगे, कंट्रोल्स एक्सेप्टेबल है या नहीं है, यूजफुल लग रहे हैं। <clears throat> कभी स्कोप चेंज किया आपका तो अगर जस्टिफाइड है तो रिड्यूस स्कोप एक्सेप्ट कर सकते हो, नहीं तो नहीं। ऐसे 210 है। फिर आपका काम क्या होगा, सूटेबिलिटी चेक करनी है आपको किसकी, Service Organisation के क्राइटेरिया। तो हमें सबसे पहले डिस्क्रिप्शन पढ़ना है और देखना है कि उसके डिस्क्रिप्शन में क्या कंट्रोल सूटेबली डिजाइंड है, जैसे मैंने एग्जांपल लिया था आपको एमएसएमई वाला, और Type 2 Report है तो क्या वो ऑपरेटिंग इफेक्टिवली है या नहीं। मटीरियलिटी आप लगा सकते हो ये कमेंट करने के लिए कि फेयर प्रेजेंटेशन है या नहीं, कंट्रोल सूटेबली डिजाइंड है या नहीं, और ऑपरेटिंग इफेक्टिवली है या नहीं। हो सकता है कुछ डिविएशन आए फिर भी आप बोलो ऑपरेटिंग इफेक्टिव है, क्यों? क्योंकि immaterial deviation. Then you need to obtain understanding of service organisation systems and controls <clears throat> और उसके बाद आप एविडेंस लोगे किसका, डिस्क्रिप्शन का, कंट्रोल्स के डिजाइन का, सूटेबल है या नहीं है, और ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस अगर Type 2 Report है। इंटरनल Audit फंक्शन है उसे इवैल्यूएट कर लो। रिटन रिप्रेजेंटेशन आपको लेना है कि जो जो उन्होंने लिख के दिया वो सही है, प्लस स्पेसिफिकली आपको नॉन कंप्लायंस तो नहीं हुए Service Organisation पे, इंटरनल कंट्रोल की डेफिशिएंसीज तो नहीं है, कोई ऐसे इंस्टेंसेस जहाँ पे कंट्रोल्स में वीकनेसेस है जो अपन 315 में लिखते हैं, नॉट ऑपरेटिंग एज परफॉर्म्ड और एज रिक्वायर्ड, और एनी सब्सिक्वेंट इवेंट जो आपको लगता है रेलिवेंट हो सकती है। चार चीज़ों पे specific management representation. Subsequent events ऐसे 560 जैसा यहाँ पर भी रेलिवेंट है, रिपोर्ट के बाद कोई चीज़ पता पड़ती है आपको तो आप उससे अपनी रिपोर्ट को अपडेट कर सकते हैं। Reporting is an important part of this. सबसे पहले आपकी रिपोर्ट क्या कहलाएगी, तो it is an Assurance Report, तो it is an independent Service Auditor's assurance report. Address जो भी अपॉइंटिंग अथॉरिटी है, पर ध्यान रखना ये जो काम आप कर रहे हो this is only meant for user entity and its auditor, बस और किसी के काम का नहीं है। तो आपको स्कोप डिफाइन करना पड़ता है अपनी रिपोर्ट के यूजर्स का, जिसमें साफ साफ लिखना पड़ता है कि ये जो रिपोर्ट है ये intended only for user entity and their auditors है। ये सारी चीज़ें एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, Audit रिपोर्ट में भी हम आइडेंटिफाई करते हैं कौन से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को Audit किया है, फैक्ट हमने Audit किया है, इस SA को एसएस के अनुसार किया है, तो यहाँ पे भी ये लिखेंगे। Service Organisation का डिस्क्रिप्शन ऑफ सिस्टम जिसके ऊपर आप रिपोर्ट दे रहे हो तो उन्होंने पूरे कंट्रोल्स डिस्क्राइब करके दिए होंगे, प्लस कि आप Type 1 या Type 2 कौन सी रिपोर्ट दे रहे हैं। अगर कोई ऐसी चीज़ है Service Organisation की जिसे आपने कवर नहीं किया है, क्या हो सकता है जो आपने कवर नहीं किया है? नंबर 1, इन्फोसिस बीपीओ का ईवाई ऑडिटर है जो उसके कंट्रोल्स पे रिपोर्ट कर रहा है, पर इन्फोसिस बीपीओ के कुछ कंट्रोल्स डिपेंडेंट है किस पे, नाइकी के कंट्रोल पे, क्योंकि नाइकी से हमें परचेज ऑर्डर और गुड्स रिसीव नोट चाहिए। तो परचेज ऑर्डर और जीआरएन सही बनाए या नहीं बनाए वो ईवाई चेक नहीं कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे रिपोर्ट में साफ साफ लिख देंगे कि हम यूजर एंटिटी के कंट्रोल पे रिलाई कर रहे हैं, वो हमने चेक नहीं किया। सिमिलरली अगर कोई सब Service Organisation है जिसका मतलब है कि इन नाइकी को काम, नाइकी ने काम दिया इन्फोसिस बीपीओ को, इन्फोसिस बीपीओ ने उसका कुछ काम जेनपैक्ट को आउटसोर्स कर दिया, तो ये सब Service Organisation है। अब सवाल ये है कि ईवाई को अपॉइंट किया गया है तो उसे क्या कंट्रोल जो इन्फोसिस लगा रहा है वो चेक करना है या जो इन्फोसिस ने आउटसोर्स किया वो भी करना है। अगर वो दोनों के कंट्रोल चेक करके रिपोर्ट देगा तो ये इंक्लूसिव मेथड कहलाता है, इसमें सब Service Organisation के कंट्रोल भी ईवाई चेक करेगा। पर अगर मैं उसके नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे उसके लिए अपॉइंट नहीं किया है तो ये कार्व आउट मेथड कहलाता है। इसमें मुझे अपनी रिपोर्ट में लिखना पड़ेगा कि control at sub service organisation have not been tested. इसके बाद में आप क्राइटेरिया आइडेंटिफाई कर लीजिए, तो वो आपके क्या-क्या क्राइटेरिया के बेसिस पे आपने ऑब्जेक्टिव्स को चेक किया है वो आइडेंटिफाई कर दीजिए, तो वो नॉर्मली कनेक्शन में दिया जाएगा। और दे दीजिए कि एसी के यूज़ के लिए साफ साफ बता दीजिए Service Organisation जिम्मेदार है, पहला डिस्क्रिप्शन बनाने के लिए, दूसरा सर्विसेज देने के लिए, तीसरा कंट्रोल ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन करने के लिए और कंट्रोल्स को इम्प्लीमेंट और डिजाइन करने के लिए। हमारी जिम्मेदारी क्या है, डिस्क्रिप्शन को रीड करना, देखना कि क्या वो सही है या नहीं है, कंट्रोल ऑब्जेक्टिव्स डिजाइन सूटेबली है या नहीं है, और operating effectiveness of control throughout the period अगर Type 2 Report है तो। फैक्ट कि हमने SAE 3402 के अंतर्गत काम किया है, एक समरी अपने प्रोसीजर्स की जो हमने लगाई जिसके ऊपर हमने रिपोर्ट दी। और अगर आप Type 1 Report दे रहे हो तो साफ साफ लिखना कि हम ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस पे कोई ओपिनियन नहीं दे रहे। एक बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है और वो ये है कि क्योंकि आप इंटरनल कंट्रोल पे रिपोर्ट दे रहे हो और इंटरनल कंट्रोल्स के ऊपर बेस्ड ही कंपनी आगे भी चलने वाली है, इसलिए लोग ये ना इंटरप्रेट कर ले कि आपने कमेंट किया है कंट्रोल ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो रहे हैं, सूटेबली डिजाइंड है, ऑपरेटिंग इफेक्टिवली है, तो लोग मान ले कि आगे भी अच्छे चलेंगे। इसलिए आपको साफ साफ एक लाइन लिखना रहती है कि हमारा ये जो हमारा एक लिमिटेशन है कि हम फ्यूचर पीरियड पे ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस को प्रोजेक्ट नहीं कर सकते। हम सिर्फ ये बता रहे हैं कि controls are operating effectively, they may or may not operate in the same fashion in future. ऐसा रिपोर्ट पॉजिटिव फॉर्म में देनी है क्योंकि रीजनेबल एश्योरेंस हाई डिग्री का एश्योरेंस ले रहे हैं, तो हमें लिखना क्या पड़ेगा, सिस्टम्स आर, तो Type 2 Report में सब कुछ आएगा, system is fairly presented, suitably designed, operating effectively throughout the period. पर Type 1 में हम सिर्फ लिखेंगे service organisation description is fairly presented and the controls are suitably designed, वो भी as on a specified date. बाकी एविडेंस मिलने के बाद डेट देंगे, सिग्नेचर प्लेस के नॉर्मल प्रोविजन होंगे। हो सकता है कि <clears throat> अगर आप Type 2 Report दे रहे हो तो ये कंपलसरी है कि जो टेस्ट ऑफ कंट्रोल आपने परफॉर्म किया आपको एक कनेक्शन में साफ साफ बताना है, जो मैंने एग्जाम्पल बताया था। डेविएशन है तो वो बताना है। हो सकता है कि डेविएशन होने के बावजूद भी कंट्रोल ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाए अगर वो मटीरियल नहीं।
अगर आपको लगता है कि किसी एरिया पे कंट्रोल अच्छे नहीं है, ऑपरेटिंग इफेक्टिवली नहीं है, सूटेबली डिजाइन नहीं है या डिस्क्रिप्शन इनएक्यूरेट है, तो आप अपनी रिपोर्ट इन सभी रीजन से मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर आपको लिमिटेशन इम्पोज्ड है तो भी कर सकते हैं। जब भी मॉडिफाई करोगे रीजन दे देना, प्लस आपको डॉक्यूमेंट करना है, प्रोसीजर्स क्या लगा, एविडेंस क्या मिले, कंक्लूजन्स क्या बनाए। This is basically your standard. ICAI के मॉड्यूल में इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या है? एक तो क्या आप इस तरह के एंगेजमेंट एक्सेप्ट कर सकते हो? तो बिल्कुल कर सकते हैं। Then there is another question which is relating to <clears throat> the fact कि Type 2 Report, as in उसमें बताया गया है कि भैया कौन सी रिपोर्ट अप्रोप्रिएट होगी। तो अगर आपको ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल चाहिए तो उस केस में Type 2 Report ही लगेगी। और एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है कि यूज़र एंटिटी और यूज़र ऑडिटर के रेफरेंस के लिए क्या इस तरह के असाइनमेंट्स लिए जा सकते हैं, तो सिर्फ उनके काम के लिए ही असाइनमेंट्स लिए जा सकते हैं। ये पूरा का पूरा स्टैंडर्ड किसके ऑब्जेक्टिव से बनाया गया है? जो Service Auditor है, जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन यानी जो आउटसोर्सिंग एजेंसी है जो आउटसोर्सिंग का काम कर रही है, उसके यहाँ जो कंट्रोल यूजर एंटिटी और उसके ऑडिटर के लिए रेलेवेंट है उसके लिए बनाए। Thank you.